Welcome back again dear students, मैं हूं अभिनंदन कुमार आज़ाद और आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel SHANTI CLASSES ASKAzad mechanical engineering पर। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Irreversibility को समझने वाले हैं, इसे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने वाले हैं और Irreversibility को समझने वाले हैं, cause of irreversibility को समझने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले यदि आप लोगों ने पिछले वीडियो को नहीं देखा तो जरूर जाकर देखिएगा, उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था available energy के बारे में। Available energy जिसका आप एक्सर्जी भी कहते हैं या अवेलेबिलिटी भी कहते हैं, इस सब चीज़ों के बारे में डिस्कस हम कर चुके हैं पिछले वीडियो में। यदि आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो सबसे पहले आपसे आग्रह है कि सबसे पहले जाके उस वीडियो को देखिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या वीडियो के नीचे एक टैग फ्लैश हो रहा होगा thermodynamics by ASKAzad sir, तो उसको आप क्लिक कीजिएगा तो आप मेरे सारे thermodynamics के कोर्स पे जितने भी लेक्चर हैं उस पर चले जाइएगा, उसमें आप सर्च करके उसे देख सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Irreversibility का मतलब क्या होता है ये हम लोग जिक्र कर चुके हैं। ठीक है, कहता है Irreversibility का मतलब होता है इंक्रीज इन unavailable energy. जब तक आप available energy को नहीं समझिएगा तब तक unavailable energy को भी आप नहीं समझ पाइएगा। भैया आपके पास कुछ एनर्जी है, ठीक है, तो उससे चाहते हैं आप काम करना, वर्क डन कराना। ठीक है, कहता है इसमें जितना आप काम करवा सकते हैं, जिस एनर्जी का वो पार्ट, थर्मल एनर्जी का वो पार्ट जिसको आप वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी low grade energy का वह पार्ट जिसे आप वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं उसको कहते हैं available energy. और वो पार्ट जो वर्क में कन्वर्ट नहीं हो सकता है, यानी वर्क में कन्वर्ट करने के दौरान आपके एटमॉस्फेयर में ऐसे ही बर्बाद चला जाता है, भगवान को घूस देना पड़ता है जो एनर्जी, उसको कहते हैं unavailable energy. ये हम लगातार जिक्र कर चुके हैं, इसको लगातार कई वीडियोज में जिक्र कर चुके हैं, आप सीक्वेंस से सारे वीडियो देख के आइए। ठीक है, ये बयालीसवां वीडियो है, बयालीस तैंतालीस चौवालीसवां वीडियो है। ठीक है, तो ढेर सारे पहले डिस्कस हो चुके हैं, आप धीरे धीरे उसको देखते हुए आइए। ठीक है, बड़ा अच्छा कोर्स बना है मैंने। ठीक है, अब दो तीन लेक्चर और आएंगे उसमें ये खत्म हो जाएगा, पूरा thermodynamics का कोर्स खत्म ही हो जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका, कहता है Irreversibility क्या है सर, तो कहता है ये इंक्रीज इन unavailable energy, ठीक है, या फिर कहो loss of available energy. Irreversibility का मतलब होता है available energy में कितने का लॉस होगा, ये Irreversibility उस लॉस को पैदा करता है। या फिर कहिए किसी को कह सकते हैं वर्क मैक्सिमम, maximum work कितना दे सकता था वो सिस्टम, ठीक है, और एक्चुअली उसने कितना दिया, बाकी जितना बर्बाद हुआ वो सब Irreversibility के कारण बर्बाद हुआ। ठीक है, वो सब क्या है जी, Irreversibility के एक बराबर है। ठीक है, तो सर फॉर्मूला क्या होगा इसको निकालने के, तो Gouy stodola theorem, इसके अनुसार, मैं थ्योरम कौन सा उससे कोई मतलब नहीं है, फॉर्मूला क्या है, तथा आई जो होगा वो होता है टी नॉट, टी नॉट मतलब आपका सराउंडिंग का temperature by delta S universe.
यूनिवर्स का कितना एंट्रोपी चेंज हुआ है, ठीक है, T naught into delta S universe, ये आपके Irreversibility के बराबर होता है। तो इस फॉर्मूले को इस्तेमाल कीजिए और फटफट ढेर सारे क्वेश्चंस कीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ढेर सारे क्वेश्चंस गेट ईएससी वगैरह में आता है, खासकर ईएससी के एग्जाम में, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव मेंस में, प्रीलिम्स में भी आता है क्वेश्चन और मेंस में भी आता है, ठीक है। फॉर्मूला तो कहीं भी पूछा जा सकता है, न्यूमेरिकल भी आता है, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, इसमें न्यूमेरिकल प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एक और, ठीक है, delta S universe, delta S universe, universe मतलब system plus surrounding, system plus surrounding. तो सिस्टम और सराउंडिंग को जोड़ेंगे तो ये एस जनरेशन होगा, ठीक है। और एक्स्ट्रा जो बचा भाई मेरे, वो जनरेट जितना यूनिवर्स सिस्टम ने किया वही ना यूनिवर्स में एक्स्ट्रा आया है एंट्रोपी, ठीक है। एंट्रोपी एक्स्ट्रा कहाँ से आया? जितना Irreversibility के कारण जनरेशन हुआ है एंट्रोपी का उतना ही आया ना। जब दोनों को जोड़ेंगे तो बस क्या बचेगा, एस जनरेशन, यानी T naught into S generation, ये आता है आपका Irreversibility के बराबर, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे एक ब्लॉक है, ठीक है, समझ लीजिए लोहे का आयरन का ब्लॉक है ये, 200 डिग्री सेल्सियस पे ये ब्लॉक है, 200 डिग्री, डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे। इसका डायमीटर दे रखा है 0.1 मीटर डायमीटर का ये ब्लॉक है, और जो सराउंडिंग का जो टेम्परेचर है वह है 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो कहता है इसका Irreversibility कितना है, ठीक है। तो कहता है देखिए Irreversibility देखना तो सबसे पहले एंट्रोपी वगैरह कॉन्सेप्ट आएगा। एंट्रोपी तक के बारे में आपको ये देखना पड़ेगा कि यहाँ से कितना हीट यहाँ सराउंडिंग में जाएगा, ठीक है। तो क्यू रिजेक्ट कितना करेगा तो ये निकालना पड़ेगा एम सी डी टी से, ठीक है। एम, ठीक है, इसका एम लीजिए तो इस ब्लॉक का जो ये आएगा एम कैसे निकलेगा। तो एक चीज़ और दे रखा है, इसका डेंसिटी दे रखा है। डेंसिटी कितना दे रखा है तो कहता है twenty seven hundred K G पर मीटर क्यू, ये आपका इसका डेंसिटी दे रखा है, तो डेंसिटी भी नोट कर लीजिए। तो डेंसिटी दे रखा है तो मास आप निकाल सकते हैं। मास कैसे निकाल निकलेगा तो कहता है रो इंटू we करके, ठीक है। तो रो इंटू रो आपको पता है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, और वी मतलब वॉल्यूम इसका four by three pi R square, ठीक है। डायमीटर से आप आर निकाल लीजिए और इसका जो वेट निकल के आया, इसका जो मास निकल के आता है वो निकल के आता है one point four one three seven K G, ठीक है। जिसको आता है पहले से वो खुद से क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं। अब कहता है कि इतना, अब इससे हमने क्या निकालेंगे तो हीट रिजेक्टेड, तो कैसे निकलेगा एम सी डी टी से। ये, ये आप क्लास इलेवन से पढ़ते आए होंगे। मास हमने रख दिया, सी इसका आपका दे रखा है जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है, ये जीरो पॉइंट नाइन दे रखा है, और इसका टेम्परेचर में चेंज हो, हो रहा है दो सौ माइनस पच्चीस, इससे निकल के आया two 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 point six five, two hundred twenty two into six five kilo joule. इतना हीट को रिजेक्ट होना है अगर इसका टेम्परेचर दो सौ से कितना होना है पच्चीस डिग्री सेल्सियस, तो ठीक है। तो इससे करा कि सराउंडिंग का, सराउंडिंग का जो इंट्रॉपी में चेंज आएगा वो कितने का आएगा, ठीक है। तो सराउंडिंग के इंट्रॉपी में चेंज कैसे आएगा भाई, तो कहता है हीट बाय सराउंडिंग का टेम्परेचर।
ठीक है, सराउंडिंग का टेम्परेचर जो कि है पच्चीस डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में बदल लीजिए, ठीक है, पच्चीस प्लस टू सेवन थ्री, पाँच तीन आठ सात नौ और दो, two nine eight, two nine eight से आप डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से निकल के आएगा एंट्रोपी चेंज किसका जी, तो सराउंडिंग का निकल के आएगा, ठीक है। अब आपको इस ब्लॉक का एंट्रोपी चेंज निकालना है, ठीक है। तो इसका भाई मैंने बता रखा है एंट्रोपी चेंज में फॉर्मूला बता रखा है एंट्रोपी का, ठीक है। अगर वो वीडियो को आप नहीं देखे हैं जरूर देखिए, जाके देखिए कि अगर कोई फिक्स मास है उसका एंट्रोपी चेंज होना है तो मैंने ड्राई बनाया सब करके दिखा रखा है। ये फॉर्मूला का M C L N temperature क्या बात, तो कौन सा टेम्परेचर, तो कहता है बाहर वाला टेम्परेचर बटा इसका बाहर मतलब सराउंडिंग वाला है। क्या फॉर्मूला होता है, एम सी एल एन, ठीक है, टी नॉट बाई टी, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में वैल्यू दीजिए, एम का वैल्यू आपको पता है, सी मैंने बता रखा है जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है, और टेम्परेचर आपका एटमॉस्फेयर का temperature twenty twenty five degree Celsius, इसको केल्विन में बदलिए, ठीक है, केल्विन में बदलिए और उसका वैल्यू रखिए, और दो सौ को भी केल्विन में बदलिए, उसका भी वैल्यू रखिए, नीचे रखिए और सोल्व कीजिए। सोल्व करके जो वैल्यू आता है उसको लिखिए, ठीक है। ये करीबन इतना आया two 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 point six six kilo joule, ठीक है, बहुत ज़्यादा का फ़र्क नहीं आया है। लेकिन कहा है कि इन्वर्स की बात करिए ना आप, ये तो सराउंडिंग है और ये तो आपका ब्लॉक है, तो इन्वर्स में क्या करना है भाई, तो कहता है दोनों का एंट्रोपी चेंज को जोड़िए, एक प्लस में एक माइनस जो भी आया है जैसे भी आया, आप दोनों को जोड़ के आप इसको निकाल के लाइए। तो आपने जोड़ा, ठीक है। अब जाहिर सी बात है एक एक से हीट निकला है और एक हीट में हीट गया है, तो एक में एंट्रोपी बढ़ रहा होगा और एक में एंट्रोपी घट रहा होगा, यानी सराउंडिंग का एंट्रोपी बढ़ रहा होगा इतना से और सिस्टम का एंट्रोपी इतना से घट रहा होगा। तो जब हम यूनिवर्स का निकालना है तो दोनों को घटाएंगे और निकल के आएगा forty seven point four nine kilo joule, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेट खुद से कीजिएगा क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा जैसे तैसे लिखा हुआ है तो पता नहीं लग रहा है कि मैंने क्या कैलकुलेशन किया था, रफली थोड़ा सा कैलकुलेशन मैं करता हूँ, ठीक है। तो ये निकल गया, जैसे आपका ये निकल के आ गया है, ठीक है, तो बस आपको Irreversibility निकालने के लिए क्या करना है, तो टी नोट में मल्टीप्लाई कर देना है डेल्टा एस यूनिवर्स से, ठीक है। तो टी नोट आपको पता ही है पच्चीस डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में बदलिए और उसे मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका निकल के आ जाएगा Irreversibility, ठीक है। इसको निकालिए Irreversibility को, इस प्रकार से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। एक मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा जिसमें प्रॉब्लम ही हम लोग डिस्कस करेंगे, बशर्ते कि आप प्रॉब्लम्स मुझे भेजिए, मुझे ईमेल कीजिए। ईमेल आईडी मेरे चैनल के अबाउट में लिखा हुआ है, तो ईमेल पे आप जितने भी क्वेश्चंस है जो आपसे नहीं बन रहा उसको भेज दीजिए, उस क्वेश्चंस को ही हम लोग डिस्कस कर लेंगे, चाहे गेट या ईएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसको डिस्कस कर लीजिए लेंगे, ठीक है। तो एक सेशन मैं स्पेशली बनाऊंगा जिसमें आपके लिए क्वेश्चन दूंगा मैं, ठीक है। एक है भी एमडी का मशीन डिजाइन का एक बना हुआ है, ठीक है, मॉक टेस्ट, इससे मैंने क्वेश्चन दे दिया था पहला स्लाइड में और उसको उसको एक एक करके मैंने डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो उस प्रकार का भी एक वीडियो बन के आएगा आपका, ठीक है। अब cause of irreversibility है, ये काफ़ी एसी के कुछ एग्जाम में आता है, गेट में फ्यूचर क्वेश्चन इससे काफ़ी बनते हैं। कहता है कि सर cause of irreversibility क्या है, Irreversibility का कारण क्या है, ठीक है, तो कहता है कि बहुत सारे कारण हैं, जिसमें पहला है conversion of high grade energy into low grade energy. अगर high grade energy low grade energy में बने बदलेगा तो वहाँ पे Irreversibility आएगी, unavailable energy का कॉन्सेप्ट आएगा, कुछ एनर्जी ऐसे होंगे जो बर्बाद चला जाएगा और वो भगवान घूस में ले लेगा, ठीक है। जैसे कहता है ये, ये, ये होता क्यों है, ठीक है, कि high grade energy को low grade energy में बदलते हैं तो ऐसा क्यों होता है भाई? कहता है friction, जो कि एनर्जी के रूप आपका एनर्जी को ले जाता है, बर्बाद कर देता है, viscous forces, electrical resistance, inelastic collision, तो ये सब चीज़ें जो है, जो आपका जो काम का एनर्जी है उसको बर्बाद कर देता है, हीट के फॉर्म में यूनिवर्स में जाया कर देता है, ठीक है। अब और है, कहता है Irreversibility के और भी कारण क्या हो सकते हैं सर? कहता है heat transfer through finite यानी कि non zero temperature difference, as the temperature difference for the, uh, for the heat transfer tend to zero, the process tend to be reversible. कहता दूसरा सबसे बड़ा कारण कि अगर दो temperature difference के बीच हीट एनर्जी, ठीक है, हीट एनर्जी अगर ट्रांसफ़र होती है तो निश्चित रूप से उसमें क्या आएगी, Irreversibility आएगी, ठीक है। अगर हायर टेम्परेचर पे भैया, तो हमने क्या कहा था कि हायर टेम्परेचर पे कोई हीट एनर्जी है तो वो ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, उससे हम ज़्यादा वर्क डन करा सकते हैं। पर वही अगर एनर्जी, वही थर्मल एनर्जी अगर लो टेम्परेचर पे चला गया है तो वो हमारे काम का, मतलब अब उससे काम हम कम निकाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि भाई थर्मल एनर्जी उतना ही है, एनर्जी लॉस नहीं हुआ, पर टेम्परेचर कम गया है। टेम्परेचर कम जाने से उस एनर्जी का हम अब इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे या कम कर पाएंगे, घूस भगवान को ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। तो यही कहता है कि अगर temperature difference है और उसके बीच थर्मल एनर्जी का एक्सचेंज हो रहा है, ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है, तो इस ऐसी स्थिति में Irreversibility आएगी, ठीक है। आपका तो Irreversibility को जीरो करना चाहते हैं या reversible करंट बनाना चाहते हो तो भैया आपका टेम्परेचर जो चेंज होना चाहिए, heat transfer tend to be zero, कहता है temperature difference zero होना चाहिए। अगर heat transfer हो रहा है तो आपका temperature difference कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। सेम टेम्परेचर पे heat transfer होना चाहिए, जो कि होगा ही नहीं, ये तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस तो है ही नहीं। स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होने के लिए, ऑटोमेटिकली heat transfer होने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए temperature difference. Temperature difference के बगैर heat transfer होगा ही नहीं, यानी कि अपने आप अगर heat transfer हो रहा है तो निश्चित रूप से वहाँ पे Irreversibility तो आएगी आएगी, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो कमेंट सेक्शन आप मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है, कहता है isothermal process should be consider as reversible. अगर प्रोसेस Isothermal है, ठीक है, यानी कुछ भी गैस के साथ हो रहा है लेकिन Isothermal टेम्परेचर में चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि थर्मल एनर्जी जो है वो सेम टेम्परेचर पे है, तो भैया वहाँ पे ऐसे प्रोसेस को हम reversible consider कर सकते हैं, ठीक है। Reversible मतलब वहाँ पे एंट्रोपी जनरेशन नहीं होगा। Whereas when heat transfer process like isobaric हो, isochoric हो, polytropic हो, consider as irreversible. कहता है कि यानी कि सब यहाँ से एक चीज़ और समझ में आया कि Irreversibility का कारण क्या है। कहता है Isothermal process अगर टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा और हीट इधर से उधर जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सेम टेम्परेचर पे हीट है तो ऐसे में Irreversibility नहीं आएगी, सारी एनर्जी सेम अवेलेबल एनर्जी है उसका, किसी प्रकार की Irreversibility नहीं आ रही है। एनर्जी का सिग्निफिकेंस जो था वही अभी भी है, ठीक है। पहले भी जितना उससे हम वर्क डन निकाल सकते थे अभी भी उतना ही निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही वो प्रोसेस अगर Isobaric होगा, Isochoric होगा, Polytropic होगा, ऐसा कोई भी प्रोसेस होता है तो ऐसे कंडीशन में आपको Irreversibility आती है, कुछ ना कुछ वर्क आपका, कुछ ना कुछ एनर्जी आपका जाया चला जाता है जिसको हम वर्क में कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। इसको समझना है, याद रखना है, ध्यान देना है, ठीक है। इसको मैं काफ़ी डिटेल में इंट्रॉपी वाले कौन जो अ, मैंने लेक्चर डिस्कस किया है उसमें आप लोग जाके इसको और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं, ठीक है। उसमें मैंने यहाँ तो मैंने थ्योरी में लिखा है, वहाँ पे पूरा मैंने न्यूमेरिकल टाइप बना रखा है, फॉर्मूला समझा रखा है, ठीक है। तो उसको नहीं देखा देखिए। अगला कहता है it finite sources are available for heat transfer, ठीक है, then any heat transfer process can be made reversible. कहता है इनफाइनाइट सोर्सेस हैं आपके पास, क्या है भाई, infinite sources are available for heat transfer. Heat transfer के लिए आपके पास क्या है जी, इनफाइनाइट सोर्सेस हैं। Then any transfer, any heat transfer process can be made reversible, तो उसको हम reversible बना सकते हैं, चाहे कोई भी प्रोसेस हो उसको हम reversible बना सकते हैं। इसको ध्यान रखिएगा, ये इसी में, अ, फिजिकल क्वेश्चन में काफ़ी ज़्यादा घुमा घुमा के पूछता है। क्या पूछता है बाबू, तो कहता है कि इनफाइनाइट अगर सोर्सेस आपके पास हैं, सोर्सेज मतलब अलग अलग टेम्परेचर पर सोर्सेस हैं आपके पास, इनफाइनाइट सोर्सेस हैं, ठीक है, अगर अवेलेबल है तो heat transfer आप करा सकते हैं, नहीं तो भैया ऐसे अगर heat transfer कराओगे भाई, टेम्परेचर चेंज करवाया तुमने, ठीक है, टेम्परेचर अगर थर्मल एनर्जी एक टेम्परेचर से दूसरे टेम्परेचर पे गया, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर पे गया, तो वहाँ पे Irreversibility आनी ही आनी है, ठीक है। तो कहता है सोर्सेस अगर इनफाइनाइट हो आपके पास तो ऐसे कंडीशन में आप प्रोसेस को reversible बना सकते हो, ठीक है। अगर इन जनरल मैं बातें कर रहा हूँ, देखो इसमें स्पेसिफिक कंडीशन बना बना के चीज़ों को बदला जा सकता है, पर इन जनरल अगर हम बातें करें तो जित Isothermal process को आप कंसीडर कर सकते हैं reversible प्रोसेस की तरह, जबकि Isochoric, Isobaric, Polytropic ये सब Irreversible प्रोसेस की तरह कंसिडर किया जाता है, ठीक है। इन जनरल स्पेसिफिक कंडीशंस में ये भी चीज़ें बदल जा सकती है, ठीक है। इसको मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, मैं सारे प्रोसेस पर डिस्कस कर चुका हूँ कि कौन सा प्रोसेस को आइसेंट्रोपिक बोल सकते हैं, ठीक है। सारे प्रोसेस को मैं डिस्कस कर चुका हूँ, तो वहाँ पर भी जाके आपको डिटेल में इसको देखना है तो दे सकते हैं, ठीक है। कहता है और Irreversibility किन किन रीजन से आ सकती है सर, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है ईएससी के एग्जाम में, ठीक है, खास प्रीलिम्स में ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। कहता है कि phase change, phase change process like boiling कर रहे हो, इवेपोराइजेशन हो रहा है, ये शुड बी कंसिडर्ड reversible. इसमें Irreversibility नहीं आएगी, फेज चेंज होता है उस वो कांस्टेंट टेम्परेचर पे होता है और टेम्परेचर नहीं बदलेगा तो Irreversibility नहीं आएगी। आपका जितना एनर्जी है, ठीक है, उतना भाई बशर्ते कि वहाँ से एनर्जी निकल नहीं रहा हो, अरे भाई हमने कोई एनर्जी कोई कोई देते तो उसका फेज चेंज हो रहा है, वहाँ से हीट बाहर नहीं जा रहा है, हीट बाहर जाएगा सराउंडिंग में जाएगा तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ चेंज हो जाएगा। हम कह रहे हैं कि वो बस फेज उसका चेंज हो रहा है, ठीक है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे हीट लेके जा रहा है अभी, तो कह रहा है कि ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में फेज चेंज के कंडीशन में हीट जो है वो आपको फेज बदलने के काम आ रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको reversible प्रोसेस होता है और Irreversibility नहीं आती है। लेकिन Free expansion की बात करें, Free expansion मैंने बताया था कि इनिशियल टेम्परेचर और फाइनल टेम्परेचर बराबर होता है, पर बीच में यह Isothermal process नहीं होता है। जो Free expansion process होता है उसमें इनिशियल टेम्परेचर और फाइनल टेम्परेचर बराबर होता है, पर वो प्रोसेस जो होता है वो Isothermal नहीं होता है। ये मैंने Free expansion जहाँ पढ़ा रहा उसको जाके डिटेल में देखिए, बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से बताया रखा है मैंने, बहुत कंफ्यूजन होता है वहाँ पे बच्चों को, तो ज़रूर जाके देखिएगा। और मैंने वहाँ पे ही डिस्कस कर रखा है कि जो Free expansion process होता है वो irreversible प्रोसेस होता है, ठीक है, यानी कि free expansion of gas cause irreversibility. अगर Free expansion गैसेस का हो रहा है इसका मतलब वहाँ पे Irreversibility आएगी, फिर से वापस अगर चाहते हो उसी कंडीशन में ले जाना गैस को तो वो पॉसिबल नहीं है Free expansion वाले कंडीशन में, ठीक है। अगला है कहता है Mixing of fluids. अगर फ्लूइड का मिक्सिंग हो रहा है will always be consider as irreversible. अगर मिक्सिंग हो रहा है फ्लूइड्स का तो वो सदैव irreversible प्रोसेस है दोस्त, ये याद रखोगे बच्चों, ठीक है। However if the mixing fluids are same and their initial states are also same then it will be considered as reversible. तो कहता है क्या Mixing of fluids reversible भी हो सकता है कि हाँ हो सकता है। इसी में क्वेश्चन घुसा घुसा के घुमा घुमा के पूछा जाता है, ठीक है, कि हाँ हो सकता है। जब इनिशियल कंडीशन स्टेट जो है सभी गैसें का, सभी गैसेस का इनिशियल कंडीशन सेम है और मिक्स कर देने के बाद भी इनिशियल कंडीशन में कोई चेंजेज नहीं आया है, तो हम कह सकते हैं कि प्रोसेस कैसा है, reversible है। यानी कि सब, सभी गैस जितने भी हैं सभी का टेम्परेचर कांस्टेंट है, सबका टेम्परेचर टी है, ठीक है, और सबको मिलाया तो उसका भी टेम्परेचर कितना आया, टी। तो ऐसे में कह सकते हो कि वो प्रोसेस कैसा है, reversible है, ठीक है। ऐसे में क्या कर सकते हो, वो प्रोसेस reversible है। The mixing of fluid is always be considered as irreversible. However, if the mixing fluid are same and their initial state are also same. और गैसेस का क्या है भाई, तो कहता है एक तो सभी गैस आइडेंटिकल है, सेम है, और उसके इनिशियल कंडीशन भी सेम है, और उसको मिलाने के बाद सेम कंडीशंस को वो अटेंड कर रहा है, तब ऐसे प्रोसेस को हम reversible प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप समझ में आ गया। ये इससे बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मैंने जितना डिस्कस किया नहीं Irreversibility के बारे में, ये सी में जो क्वेश्चन पूछता है घुमा घुमा के मिला मिला के बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला है कहता है reversible irreversible को समझ लीजिए ताकि, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं इसके बाद इस पर। कहता है reversible किसको कह सकते हैं, मैंने कहा Isothermal process को आप reversible कह सकते हैं, ठीक है।
Isothermal process को आप reversible कर सकते हैं। फेज चेंज वाले कॉन्सेप्ट को भी आप reversible कर सकते हैं। एडियाबैटिक, एडियाबैटिक में तो हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा है, तो उसको भी क्या कर सकते हैं, reversible कर सकते हैं। या कहूँगा mixing of same fluid with same initial state, अगर सेम फ्लूइड का मिक्सिंग हो रहा हो, सभी सेम इनिशियल स्टेट पे हैं, तो ऐसे को भी हम reversible कर सकते हैं। देखो मैंने शॉर्ट में कंक्लूड भी कर रखा है, क्योंकि इससे इतने सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इसको याद रखना ही रखना है, ठीक है। इतने बेहतर ढंग से आपको कोई नहीं बता सकता है कि एकदम मैंने एकदम निचोड़ कर निकाल के लाया कि इसको याद कर लो भैया, एक दो क्वेश्चन तो ऐसे ही कर लेगा तो हमारा एक दो क्वेश्चन तो होना ही होना है, एक दो क्वेश्चन तो आना ही आना ही है ऐसी में, ठीक है। तो कहता है reversible समझ में आ गया। अब कहता है Irreversible, कहता है isochoric, isobaric, polytropic, free expansion, ये सब क्या है, ये सब सब Irreversible प्रोसेस। देखो मैंने खुद समराइज किया इसलिए है क्योंकि आप याद रख पाओ इसको, ठीक है। पढ़ने को तो मैंने बता दिया, पर उसको समराइज भी कर दिया ताकि आप याद रखिए। अब क्या है भाई, अब कहता है when a cycle is, cycle is both internally और एक्सटर्नली reversible, कोई साइक्लिक प्रोसेस है जो इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों प्रकार से reversible है, then it is said to be completely reversible, उसको हम कंप्लीटली reversible कह सकते हैं। ये बार बार क्वेश्चन आता है, कंप्लीटली reversible लिखा जाता है, बच्चे समझ नहीं पाते सर कंप्लीटली reversible का मतलब होता क्या है। कंप्लीटली reversible का मतलब होता है कि वो साइकिल इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों प्रकार से reversible है, ठीक है। जैसे कहता है कि ये बहुत सारा कन्फ्यूजन होता है बच्चों में, एक बार तो मतलब ग्रुप में ढेर सारे बच्चे मैसेज कर रहे थे, बहुत सारा कन्फ्यूजन हो रहा था, घुसपुस घुसपुस, और कोई को समझाते तो समझता भी नहीं बच्चा लोग। तो इसको तुम क्लियर कर यहाँ समझ लीजिए कि only Carnot cycle is reversible cycle, एकमात्र Carnot cycle ही reversible साइकिल है, इसके अलावा कोई भी साइकिल reversible साइकिल नहीं है। Reversible का मतलब होता है कि भैया इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों प्रकार से reversible होना चाहिए। कहता all other ideal gas are irreversible cycle, कहता और जितने भी अदर साइकिल है, चाहे आइडियल गैस साइकिल है, आइडियल साइकिल है, कैसनो साइकिल रहे, वो Irreversible साइकिल ही है। अब बच्चे कहता है कि सर Irreversible साइकिल आप तो बोल तो देते हो आप, लेकिन हम तो सोचे थे कि Irreversible जो प्रोसेस होता है उसको हम कभी भी कभी भी कंटिन्यूस लाइन से नहीं दिखाते हैं, उसको डॉट लाइन से या ब्रेक लाइन से दिखाते हैं, ठीक है सर। तो बाकी सब साइकिल तो डॉट लाइन से नहीं बना होता है। कि अरे पगला, कंप्लीटली reversible की हम बात कर रहे हैं, कंप्लीटली प्रोसेस की हम बात नहीं कर रहे हैं। उसमें प्रोसेस जरूर हो सकता है एक आध reversible, लेकिन साइकिल की बात करते हैं तो सिर्फ Carnot cycle ही reversible साइकिल है मेरे दोस्त। और जितनी भी साइकिल है, चाहे कैसा भी आइडियल गैस का साइकिल हो, किसी चीज़ का साइकिल, कोई भी फ्लूइड हो, वो Irreversible साइकिल ही है मेरे दोस्त। उसको दिल दिमाग बसा लो, क्यों कंफ्यूजन पैदा करते हो? ठीक, कंफ्यूजन पैदा करने वाली बातें नहीं है, याद रखिएगा इसको, ठीक है। अब देखिए, अब अगर हम, अगला जो टॉपिक हम लोग को पढ़ना है वो है प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंसेस। अब ये खत्म होने पे है, एक तो ये टॉपिक बचा हुआ है प्योर सब्सटेंसेस, और इसके बाद एक थोड़ा सा बचा हुआ है रिलेशन वाला कॉन्सेप्ट, रियल गैसेस थोड़ा सा बचा हुआ है, और ये thermodynamics रिलेशन ये बचा हुआ है। इसको मैं समझाऊंगा कैसे हम लोग याद वाद रखेंगे इस फॉर्मूले को, रिलेशन वाला, thermodynamics रिलेशन वाला, क्योंकि पहले ये सीख के जो मेंस एग्जाम होते थे वो thermodynamics रिलेशन में ढेर सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, रेगुलर क्वेश्चन आता ही रहता है, तो इस पर फॉर्मूला लोगों को याद नहीं रहेगा तो कैसे क्वेश्चन करेगा, तो याद करने का तरीका भी बताएंगे, ठीक है। इसके अलावा मैंने ढेर सारा साइकिल को, एक और चीज़ है पढ़ना है आप लोगों को, वो भी बार बार पूछा जाता है ये के एग्जाम में, वो है आपका कॉची कैप्रॉन इक्वेशन, इसके बारे में भी हम लोग जिक्र करेंगे, ठीक है। और उसके बाद लास्ट जो है आपका वो हम लोग सारा जो लिखना रहता है ये के एग्जाम में बतावे कि या तो एक कंडीशंस लिखना होता है कि कोई भी फॉर्मूला लगाया तो किस कंडीशन में वैलिड है, तो सारा को मैं एक जगह समराइज करूंगा और एक और समराइज करूंगा मैं जितने भी डिफरेंट साइकिल है उसके बारे में जैसे कि एग्जाम में या फिर गेट के एग्जाम में भी साइकिल को पहचानना आता है कौन सा कौन सा साइकिल है, या ऐसे भी जो जनरल एग्जाम्स होते हैं उसमें भी कुछ पहचान आता है इलेक्शन साइकिल कौन है, ठीक है। तो उस सारे साइकिल्स को मैं दिखाऊंगा आपको सबसे लास्ट वीडियो में, ठीक है। तो आप हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जिसको इसकी ज़रूरत है उसके साथ जरूर इसको शेयर कीजिएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग pure properties of pure substances देखने वाले हैं। Thank you very much. इस वीडियो में इतना ही था।